हेलो फ्रेंड्स यह कुछ लें आपके स्वाकत है तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने जा रहे हैं जैसे यह अफगानी सलवार होती है उसका पॉंचा कैसे तयार होता है वो हम आज आपको इस वीडियो में सिखाएंगे पॉंचा बनाना बहुत इची और असान है तो उसके लिए हमें क्या करना है यह मैंने सलवार का इचे का हिस्सा है वो ले लिए है पॉंचा की तरफ जो हमें पॉंचा बनाना है उक्रम डालके पट्टी भी रेडि कर लिए जो पॉंचों में हम लगाएंगे पट्टी है जो चणित बड़ी दती आप चुटी तो दो चैकर सकते 5-7 तेटेट साब हमने चुननट सारी है चोटी-चोटी चुनन डालकी कम्प्लीट कर लिए अब लिए अब हमक्या उपकर की साइट जैसे कि यह में हमारा कपडा ही उपकर की साइड देनाच दिखता-ढहिना छहिता नीचे साइड नहीं लगेंगे उपकर की साइड लगाएं इस तरीके से हमने इसमें चुन्न डाल के रेडी कर लिया है अब हम क्या करेंगे सीधी साइड में इसको फोल्ड कर देंगे इस तरीके से पेग सिला ही लगा देंगे ताकि अच्छा जम के आएगा तो यह दिखे फ्रेंट्स एक से लए हमने या लगाई एक से लए अब हम या लगाएंगे चुन्नट को सही करते हुए इसके पास पास एक से लए और दे देंगे तो यह दिखे फ्रेंट्स हमने दोनों पहुंचे हैं जो रेडी कर लिया है इस तरीके से अब हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हम इसमें सिलाई लगाएंगे आड़े छे ये छे पर आप इसको बंद कर दीजिए ताकि जिसका पैर जिस हिसाब से हो आप उस हिसाब से बंद कर दीजिए यह पर हमने निसान दे दिया है और यहां से पहुंचे हम बंद कर देंगे याता है कि फ्र्रैंड इस तरीके से हमने दोने कहह चे जो रेडी कर लिए बहुत अच्छे से और सांधार ने उमकुछे गर्पेर आसान तरीके से इस तरीके से पहुत बना लीजिए और मेरे भी आपको अच्छा लगा थो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना धन्यवाद